आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, शरद काष्ठ को बसंत काष्ठ से विभेदित किया जा सकता है। तो आइए समझते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं शरद काष्ठ की। शरद काष्ठ जो होता है वह शरद ऋतु में बनता है, इसीलिए इसे शरद काष्ठ कहते हैं। इस समय जो है शरद काष्ठ के समय जो है शरद काष्ठ में जो है संवहन एधा जो होता है वह कम क्रियाशील होता है, कम क्रियाशील होता है। और इसकी एक और खास बात है कि इसमें जो है जो वाहिका होता है उसकी जो गुहा होती है वह संकीर्ण होती है, यानी कि नैरो होती है। और जो है शीत काष्ठ जो होता है वह रंग जो इसका होता है गहरा होता है और इसका घनत्व जो होता है ये अधिक घनत्व के काष्ठ होते हैं। और अब बात कर लेते हैं बसंत काष्ठ की। तो बसंत काष्ठ जो होता है, बसंत काष्ठ वह बसंत ऋतु में बनता है। और इसमें जो है संवहन एधा जो होता है, संवहन एधा वह अधिक क्रियाशील होता है, अधिक क्रियाशील होता है। और इसकी खास विशेषता और क्या होती है, इसमें जो है वाहिका जो होता है वह अधिक चौड़ा होता है, चौड़ा अवकाशिका होता है, अवकाश का होता है। और जो है शीत ऋतु जो होता है वह इसका रंग जो है शीत काष्ठ का जो रंग होता है वह हल्का होता है, हल्का रंग, और ये कम घनत्व के होते हैं, कम घनत्व के होते हैं। तो ये फिर से समझ लेते हैं। शरद काष्ठ जो होता है वो उसमें जो है संवहन एधा जो होता है कम क्रियाशील होता है और इसकी वाहिका जो होती है वह संकीर्ण होती है और ये गहरे रंग के और अधिक घनत्व वाले होते हैं, क्योंकि शरद ऋतु में जो है पानी की आवश्यकता ज्यादा नहीं होती है, इसलिए जो है ये जो है इनकी वाहिका जो होती है वह संकीर्ण हो जाती है। जबकि बसंत ऋतु में जो काष्ठ बनता है, उसमें जो है पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है, इसीलिए जो है इसमें वाहिका जो होती है चौड़ी हो जाती है और संवहन यथा सक्रिय हो जाता है। तो अब आइए प्रश्न देखते हैं। शरद काष्ठ को बसंत काष्ठ से विभेदित किया जा सकता है। पहला दिया चौड़ी वाहिका व वाहिनिका द्वारा तो ये नहीं होगा क्योंकि शरद काष्ठ जो होता है वो संकीर्ण होता है, जबकि बसंत काष्ठ जो होता है वह चौड़ा होता है। तो ये उल्टा दिया हुआ है। दूसरा दिया संकीर्ण वाहिका व वाहिनिका द्वारा तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। इस समय जो है, जो शरद काष्ठ होता है, वह संकीर्ण वाहिका और वाहिनिया वाहिनिया द्वारा विभेदित किया जा सकता है। तीसरा दिया है जाइलम के लाल रंग के द्वारा तो ये नहीं होगा। एधा द्वारा ये भी नहीं होगा। हमारा उत्तर होगा विकल्प दूसरा। तो आशा करते हैं इस प्रश्न का उत्तर आपको स्पष्ट हो गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।